Welcome once again to my YouTube channel Knowledge Entertainment. पिछले दो वीडियोस में देखा आपने कि कैसा होता है व्यक्तित्व मेष और वृष राशि वाले लोगों का। तो इस वीडियो में अब हम देखते हैं कैसे होते हैं मिथुन राशि के लोग। मिथुन राशि के लोगों को जानने से पहले मैं फिर आपसे एक बार रिक्वेस्ट करूँगा कि आप अपने YouTube channel Knowledge Entertainment को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए ताकि आप इस चैनल से जुड़े रहें। तो आइए देखते हैं कैसे होते हैं मिथुन राशि के लोग। मिथुन राशि जो है ये तीसरी राशि है हमारे राशि चक्र में और इसका जो स्वामी है वो होता है बुध ग्रह। बुध जो है वो परिवर्तन और संचार का सूचक है, कारक है। इसलिए जो मिथुन राशि के लोग होते हैं उनकी भाषा शैली बहुत कमाल की होती है। वो अपनी भाषा से किसी का भी मन मोह लेने में एक्सपर्ट होते हैं आप कहिए, और हर विषम परिस्थिति का सामना करने के लिए भी हमेशा तैयार रहते हैं। मिथुन राशि जो है ये द्विस्वभाव वाली राशि है, इसमें डबल करेक्टर है, दो तरह का करेक्टर है और इस दो करेक्टर के कारण ये जो लोग हैं ये बुद्धिजीवी तो हैं ही, स्वतंत्र होते हैं और साथ में लोगों के प्यारे भी होते हैं और बहुमुखी प्रतिभा के धनी भी होते हैं। मिथुन राशि के जो लोग हैं किसी भी चैलेंज को स्वीकार करने के लिए, फेस करने के लिए कभी भी तैयार हो जाते हैं और उसको पूरा करने के लिए अगर उन्हें कुछ रहस्यमयी करना पड़ जाए तो उसे भी करने में वो पीछे नहीं हटते। ये जितनी जल्दी गुस्सा होते हैं उतनी ही जल्दी शांत भी हो जाते हैं। जैसे दूध के उबाल की तरह इनका गुस्सा होता है, एक ही पल में उबले और उसके बाद जैसे आपने गैस को बंद किया तो वो दूध के उबाल की तरह नीचे बैठ जाते हैं, वापस से एक बार फिर ठंडे हो जाते हैं। सोसाइटी में ऐसे लोगों को बहुत लोग लाइक करते हैं, क्यों? क्योंकि ये लोग जानते हैं कि दूसरों को किस तरह से खुश रखा जा सकता है। ये जो मिथुन राशि के लोग हैं थोड़े रोमांटिक किस्म के लोग होते हैं। ये इस राशि के जो लोग हैं थोड़े आइडियल किस्म के होते हैं, आदर्शवादी होते हैं, हंसमुख भी होते हैं। ये अपनी जितनी भी इनकी इच्छाएँ हैं और जितनी भी इनकी हॉबीज हैं वो अपने दोस्तों के साथ उसको शेयर भी करते हैं। ये लोग बहुत चालाक होते हैं, चतुर होते हैं और अपने जो विचार है, जो इनके थॉट्स है, उससे दूसरों को भी ये मोटिवेट कर देते हैं। ये लोग अपने जहां पर भी काम करते हैं, वेयर एवर, जहां पर भी वो काम करते हैं, बहुत कुशलता के साथ, बहुत ही एक्सपर्टनेस के साथ अपने काम को पूरा करते हैं।
इसके साथ साथ ये फिजिकली बहुत एक्टिव होते हैं, बहुत फुर्तीले होते हैं और हाजिर जवाब तो होते ही हैं। आप इनसे कुछ भी कहिए, इनके पास हर बात का जवाब है और एक पल में जवाब इनके पास हाजिर है। थोड़े थोड़े नहीं, बहुत ज़्यादा रिलीजियस होते हैं, धार्मिक होते हैं और इनके मन में दया का जो भाव है, वो तो होता ही होता है, उसमें कोई क्वेश्चन वाली बात नहीं है। इनके अंदर जितना गुस्सा होता है, जो कि मैंने बताया कि दूध की उबाल की तरह है, लेकिन उतना भी इनके अंदर संयम भी है। ये अपने आप में कंट्रोल भी बहुत जल्दी कर लेते हैं। इनसे ज़्यादा कंट्रोल करने वाली और कोई दूसरी राशि है भी नहीं। ये अपना कोई भी काम करते हैं तो उसका पहले लक्ष्य निर्धारित करते हैं, पहले उसको सोचते हैं कि इसको किस रास्ते पर, किस ट्रैक पर इसे करना है और फिर पूरा एम बनाकर, लक्ष्य बनाकर अपना काम करते हैं। इसीलिए ये अपने काम में सफल भी होते हैं और सोसाइटी में एक अच्छा स्थान भी पाते हैं। अब जब बात पॉजिटिव ट्रेट्स की है तो नेगेटिव ट्रेट्स भी होंगे। तो इनके जो स्वभाव है वो द्विस्वभाव है, क्योंकि बुध इनका जो राशि का मालिक है, स्वामी ग्रह है तो द्विस्वभाव इनका आना ज़रूरी है। इसलिए इन लोगों को समझना थोड़ा सा मुश्किल होता है, आप इन्हें समझ नहीं सकते। आप ये नहीं पता लगा सकते कि अगर आप कुछ कहेंगे तो इनका रिएक्शन कैसा होगा। कभी पॉजिटिव हो सकता है और कभी नेगेटिव भी हो सकता है इनका रिएक्शन। ये लोग जो है डिसीज़न लेने में बहुत कठिनाई महसूस करते हैं और कारण वही है द्विस्वभाव, क्योंकि इनके दिमाग में दो बातें चल रही होती है अक्सर कि ऐसा या वैसा। इसलिए ये अपने डिसीज़न को बार बार बदलते भी रहते हैं। एक बार काम कर लिया, पता लगा कि नहीं ये रास्ता गलत है, फिर बदल लिया। अगर वो भी रास्ता गलत है तो तीसरा रास्ता पकड़ लिया। तो इस तरह से ये अपने डिसीजंस को चेंज करते रहते हैं। जो ये लोग हैं, इनकी जात, जो स्थिति होती है, वो अक्सर असमंजस वाली होती है, कंफ्यूजन वाली होती है। ये दूसरों से भी सलाह लेते हैं, लेकिन अपने आप में ये कंफ्यूजन वाली स्थिति में होते हैं कि क्या करें, क्या ना करें। एक इनकी जो खासियत है द्विस्वभाव की, पल में तोला, पल में मसा, जैसे दूध के उबाल की तरह कभी उबल गए, कभी बैठ गए, कभी एकदम गर्म हो गए, कभी एकदम ठंडे हो गए। तो उस कारण से इनकी अपने जीवन साथी के साथ, अपने लाइफ पार्टनर के साथ इनके जो मतभेद है, वो बने ही रहते हैं, वो नहीं कभी खत्म होते। तो दोस्तों, मुझे लगता है कि ये प्रेजेंटेशन, ये वीडियो भी आपको अच्छी लगी होगी, लेकिन अभी ये बहुत कुछ बाकी है, नौ राशियाँ भी बाकी हैं और उसके बाद हर एक राशि के लोगों के स्वास्थ्य की बात भी होगी, उनकी धन संपत्ति की बात भी होगी, उनके लकी स्टोन्स की, लकी कलर्स की, लकी डेज की भी बात होगी। तो अभी इस चैनल से जुड़े रहिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपने उन दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिए जिनकी राशि मिथुन राशि है। तो इस वीडियो को समय देने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।